फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं REC ltd पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको इसकी प्रीवियस क्लोजिंग पे 10% के करीब का मूवमेंट देखने को मिला है। अब आपको ये होगा कि ये कहाँ तक जाएगा, क्या इसके सपोर्ट रहेंगे, क्या इसके टारगेट रहेंगे और किस वजह से इतनी अच्छी आपको तेजी देखने को मिली है, पूरी डिटेल से समझेंगे। वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि 10% के करीब की आपको तेजी देखने को मिली थी और यहाँ पे ये जो तेजी थी ये इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेके थी, क्योंकि इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए थे। उसकी डिटेल वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, आप जाके देख सकते हो। तो यहाँ पे अब भी हम जो बात करेंगे वो आज के लिए और कल के लिए क्या टारगेट होने वाले वो हम समझते हैं। देखो, रिजल्ट का इम्पैक्ट आ गया है, हो सकता है आज भी आपको देखने को मिल जाए, लेकिन यहाँ पे दो तीन ऐसे पॉइंट है जिसकी वजह से ज़्यादा अच्छा मूवमेंट नहीं भी देखने को मिले। क्यों नहीं देखने को मिले? फर्स्ट ऑफ जो इसके बावन वीक का हाई है वो एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है जो कि 524 का है, तो यहाँ से हल्की सी करेक्शन आपको देखने को मिल सकती है। सेकंड क्या है कि आज मार्केट में नेगेटिविटी देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो फेड की बैठक हुई थी उसमें यूएसए मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिल रही है, उसकी वजह से आज हमारे मार्केट का भी सेंटिमेंट बिगड़ने वाला है। हो सकता है कि गिरावट देखने को मिल जाए। अगर पूरी मार्केट में गिरावट देखने को मिली तो इस स्टॉक पे भी आपको इम्पैक्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहीं पे मैं कह रही हूँ कि भाई हो सकता है कि आज इसमें हमें गिरावट देखने को मिल जाए या फिर कम तेजी देखने को मिले, जितनी ये है ना उतनी अच्छी तेजी ना भी देखने को मिले। ये कुछ रीजन्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। भाई देखो, हम 100% कुछ नहीं कह सकते किसी भी स्टॉक के बारे में, मार्केट के बारे में। हम जो न्यूज होती है, जो चार्ट हमें इंडिकेशन देता है, उसका प्रिडिक्शन करते हैं और हम बताते हैं। यहाँ पे देखो स्टॉक डाउन ट्रेंड में था ये, उसके बाद अच्छी खासा ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट दिया है तो भाई मूवमेंट और भी अच्छा आना तो है, लेकिन बहुत सारी अपडेट जो होती है ना वो इम्पैक्ट कर देती है स्टॉक को, जो कि ऐसा नहीं है कि एकदम से भाई टारगेट हिट हो जाए। हायर हाई हायर लो बनाता वही अपसाइड जाएगा, तो हो सकता है हायर लो बनाए यहाँ पे और फिर मार्केट अपसाइड जाए। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये था इस स्टॉक पे मेरी एनालाइज। आपका क्या कहना है इस स्टॉक के बारे में comment करके बताना, और इस स्टॉक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो या फिर किसी और स्टॉक के बारे में कोई भी डाउट हो तो आप comment करके पूछ सकते हो। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इस वीडियो का motive only for education purpose है।